जय माँ डाट काली भक्तों। आज का जो वीडियो है आप टैगलाइन से समझ गए होंगे, सुबह उठते ही जो देख लेगा महिलाओं के ये अंग ना, पैसा ऐसा बरसेगा, ऐसा बरसेगा आप संभाल नहीं पाओगे। ये सिर्फ बोलने वाली बात नहीं, सत्य वचन है। मेरे पास कई समय से सवाल आ रहे थे और मैंने कई लोगों की मदद भी करी, कई तरीके के उपाय भी बताए, पर कई लोगों के सवालों के साथ कुछ-कुछ उनकी परेशानियां रहती है। गुरुजी कुछ आसान सा उपाय बताएं जिससे हमें ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े और काम भी हो जाए। तो आज इस वीडियो के माध्यम से मैं धन का एक ऐसा रास्ता आपके लिए खोलने वाला हूँ ना, अगर आप इसे नियमित करने लग जाओगे, मेरी 101% गारंटी है आपके पास धन आएगा नहीं, बरसेगा, बरसेगा, बरसेगा। पर कैसे, वो मैं आपको विधि वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। अब आधी अधूरी वीडियो नहीं सुननी है, वीडियो सुननी है तो पूरी सुननी है और समझना है और उसके आधार पे इसे लगातार आपने रिपीट करना है। अगर आप इसको परमानेंट रिपीट करते हो तो आपको करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता। परंतु साथ ही साथ कुछ नियम कानून है इस उपाय के, जिसका ध्यान रखते हुए ये कार्य करना है। उसके बाद आपको जिंदगी में कभी असफलता नहीं मिलेगी, कभी पैसों की प्रॉब्लम नहीं होगी। उससे पहले मैं आपको समझ जानकारी दूं, आप लोगों से पहले मैं निवेदन कर देता हूं कि भैया पर्सनली आप मुझसे अगर कनेक्ट होना चाहते हो और आपके कई तरीके के सवाल हैं जिनका जवाब आप चाहते हो, तंत्र से हो, मंत्र से हो, ज्योतिष शास्त्र से हो या किसी भी प्रकार के vastushastra से हो, किसी भी नियम को जानना चाहते हो, तो आपको क्या करना है ना, मेरे यूट्यूब चैनल का नाम आपको नीचे ब्लिंक होता दिख रहा है, officialdevibhagwatishakti के नाम से, ठीक इसी नाम से मेरा यूट्यूब चैनल के नाम से इंस्टाग्राम आईडी भी है और फेसबुक आईडी भी है। वहाँ मैसेज बॉक्स पे जाके आप मुझे अपॉइंटमेंट लिख के मैसेज करें। एक छोटी सी अमाउंट पे करने के बाद आप टाइम बुक कराइए, निर्धारित समय दूंगा, उस निर्धारित समय पे आप इंस्टा कॉल या फेसबुक कॉल के माध्यम से मुझसे डायरेक्ट बात कर सकते हो, जुड़ सकते हो। मैं स्वयं आपसे बात करूंगा, आपकी परेशानी को डिस्कस करूंगा और जो भी परेशानी होगी उसका 101% गारंटी के साथ समाधान दूंगा। अब आ जाते हैं वीडियो में। भैया धन के लिए बहुत सारी चीजें पूछी जा रही थी कि किस तरीके से धन का एक फ्लो बना रहे। गुरुजी चिंता ही ना रहे कि पैसा आएगा कहाँ से, और हम इतना पैसा आ जाए, इतना पैसा आ जाए कि हम करोड़पति, अरबपति, खरबपति बन जाए। पर बनने के लिए थोड़ी सी मेहनत लगती है, थोड़ा सा समय लगता है, थोड़ा सा कर्मा भी आपका इसमें पार्ट प्ले करता है। परंतु अगर नियमित तौर पे हम इसको सुधार लें, माँ लक्ष्मी की ऐसी अपरंपार कृपा होगी, धन कुबेर देवता ऐसे बरसेंगे आपके घर में कि अन्न और धन के भंडारे आपके जीवन के अंत तक आपके भरे रहेंगे। जीवन में कभी किसी के आगे झोली नहीं फैलानी पड़ेगी, क्योंकि भारतीय धर्मशास्त्रों में महिलाओं के कुछ अंगों को विशेष महत्व दिया गया है। माना जाता है कि इन अंगों को जो है माता लक्ष्मी का निवास माना जाता है। जो ये अंग मैं आपको बताने जा रहा हूं, इनमें माता लक्ष्मी का वास माना जाता है और इनका दर्शन करने से व्यक्ति पर माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। माँ लक्ष्मी आप पे अपरंपार कृपा बरसाती है, अत्यंत प्रसन्न होती है।
आपको एक माँ लक्ष्मी का एक मंत्र भी बता देता हूँ, अगर आप भी ये जाप कर सकते हैं तो इसे ज़रूर जाप कीजिए, इससे भी आपके जीवन में अत्यंत फलदायी अन्न और धन के भंडारे भरे रहते हैं। मंत्र है महालक्ष्मी नमस्तुभ्या नमस्तुभ्या सुरेश्वरी हरिप्रिय नमस्तुभ्य नमस्तुभ्या दयानिधे। ये जो मंत्र है ये माँ लक्ष्मी का मंत्र है, इसे रोज 11 बार आप पाठ कीजिए। मैं आपको गारंटी देता हूँ, सबसे पहले तो आपको इस मंत्र की चैंटिंग से आधी से ज़्यादा पैसों की जैसी भी दिक्कत परेशानी होगी वो तो आपका समाधान निकलने लग जाएगा। तो इसको कम से कम 3 महीना आप रिपीटेड, चाहे आप इसे 11 बार कर लीजिए, 51 बार कर लीजिए, 21 बार कर लीजिए या 108 बार कर लीजिए। कमल गट्टे की माला से भी कर सकते हो, हाथों में भी कर सकते हो अगर कम मंत्र बार जाप कर रहे हो। शुक्ल पक्ष प्रथम शुक्रवार से आप ये मंत्र जाप कीजिए, 100% आपको अन्न और धन के भंडारे भरे मिलेंगे। ठीक है, अब आइए वो कौन से अंग है वो जान लेते हैं जिनके बारे में मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। जैसे विशेष रूप से अगर सुबह आप उठते ही देख लोगे तो बहुत शुभ माना जाता है और कहीं ना कहीं माँ लक्ष्मी आप पे प्रसन्न हो जाती है। तो सबसे पहला जो अंग है वो है कान के पीछे। बिल्कुल सही सुना, कान के पीछे, आपकी ईयर के पीछे धर्म ग्रंथों के अनुसार महिलाओं के कान के पीछे का हिस्सा जो है वहां पर पता है क्या बताया गया है? वहां बताया गया है कि माँ लक्ष्मी का स्थायी निवास बताया गया है, परमानेंट माँ लक्ष्मी का वास इस जगह पर बताया गया है। इस क्षेत्र को पवित्र माना जाता है। अब मैं आपको बता दूं, अगर सुबह-सुबह यदि कोई भी व्यक्ति जो घर का हो वो स्त्री के कान के पीछे के हिस्से को स्पर्श करता है ना या उसे चूमता है तो वो जो है माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त कर सकता है। ये क्रिया व्यक्ति के जीवन में समृद्धि और सुख का माध्यम बनाती है। तो जितने लोग जो स्त्री पुरुष हैं, जो कपल हैं, पति पत्नी है, वो ये कार्य अवश्य कर सकते हैं कि भाई अपनी महिलाओं के कान के पीछे का हिस्सा ज़रूर स्पर्श करें, छुएं ज़रूर, उसको अगर हो सके तो प्रेम से सहलाएं ज़रूर। और एक जो होता है ना जैसे लक्ष्मी नारायण की जोड़ी होती है, उस तरीके से आप अपनी पत्नी का भी ध्यान रखें, उसकी साज सज्जा का ध्यान रखें, उस पर अपना प्यार जो है निछावर करेंगे तो माँ लक्ष्मी अत्यंत प्रसन्न होकर आपके अन्न धन के भंडारे भरेगी भरेगी, आपको करोड़पति बनाएगी बनाएगी। ठीक है, दूसरा जो है वो है स्थान, वो बताता है कि माथे पर सिंदूर जो है, माथे का सिंदूर जो है वो महिलाओं की जो मांग है वहां पर लगा जो सिंदूर होता है ना, वो भी माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना गया है। सुबह सुबह ऐसी महिलाओं का दर्शन करना जिनके माथे पर सिंदूर होना विशेष लाभकारी माना जाता है। ये महिलाएं माँ लक्ष्मी का रूप मानी जाती हैं और उनके दर्शन से धन और समृद्धि के दरवाजे खुलते हैं। तो ये जो तरीका है, मैं तरीका भी आपको बताऊंगा किस तरीके से करा जाता है, देखा जाता है। जो अगला जो हिस्सा है वो है महिलाओं के चरण। जी बिल्कुल सही सुना, महिलाओं के चरण। सुबह उठते ही स्त्रियों के चरणों के दर्शन करना भी अत्यंत शुभ माना जाता है। माँ के चरणों में सभी प्रकार के सुख समाये होते हैं। उनके चरणों का दर्शन करने से व्यक्ति की उन्नति और प्रगति के मार्ग खुलते हैं। ये क्रिया मानसिक और आध्यात्मिक संतुलन भी प्रदान करती है। तो भाई जो लोग ना अपनी पत्नी पे, खासकर ये पत्नियों के लिए, पति पत्नी के लिए, जितने भी बच्चे हैं जो मुझे सुन रहे हैं, अपनी पत्नी को माँ लक्ष्मी का स्वरूप मानती है, क्योंकि कहा जाता है घर की लक्ष्मी कहा जाता है। और जब घर की लक्ष्मी आप उन्हें मान के चलो तो लक्ष्मी जैसा ट्रीटमेंट करना है, क्योंकि अगर उनको उस तरीके से व्यवहार रखोगे ना तो आपका धन कोई नहीं रोक सकता, पैसा आएगा ही आएगा। बस इज्जत सत्कार आपको उनका करना है। इज्जत सत्कार मतलब कि भाई अपनी रेपुटेशन भी आपने बैलेंस करनी है, चीज़ें भी आपने बराबर रखनी है, पर जो आप माँ लक्ष्मी को देख के प्रसन्नता होती है वही प्रसन्नता आपको अपनी बीवी को देख के होनी चाहिए। और उनकी जो कान के पीछे का हिस्सा है उनको ज़रूर सुबह उठते ही आंख खोली, कान के पीछे का हिस्सा स्पर्श करा या उसको चूम लिया, ठीक है। माथे का सिंदूर आपने सबसे पहले देखना है। तो जिनकी भी अर्धांगिनियां हैं, वाइफ हैं, अगर वो सुबह सुबह सिंदूर लगा लें और वो आपके पति उसका दर्शन कर लें तो उससे भी माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है, क्योंकि ये स्थान जो है पुराणों में बताया गया ये महालक्ष्मी का स्थान है, ठीक है। वैसे ही अगर चरणों का आप ध्यान दे दें, जैसे अपनी बीवी के चरणों को देख लें, तो उससे भी क्या होता है कि आपकी लाइफ में कोई भी अगर जैसे रुकावटें आ रही है, प्रोग्रेस नहीं हो रही है, पैसों को लेकर बंधन बाधाएं हैं, कोई भी परेशानी चल रही है, तो वो रुकावटें खत्म होने लग जाती है। तो देखो कितने भाग्यवान होते हैं जिनकी जो पत्नियां हैं और पति हैं जो साथ में रह के इस चीज़ का दर्शन रोज कर सकते हो। आप रिपीटेड ये कार्य कीजिए, गारंटेड आपको फर्क पड़ेगा, ठीक है। अगली जो चीज़ है ध्यान रखने वाली, अगर मैं बोलूं तो इन विशेष अंगों के दर्शन से माँ लक्ष्मी की कृपा तो प्राप्त होती होती है, और जो है आपको क्या है कि इसमें मार्ग में प्रशस्त होने को मिलता है। और यदि आप इन क्रियाओं को अपने दैनिक जीवन में शामिल करते हो ना, तो ये ना केवल आपके लिए सुख रहेगा, बल्कि आपको आर्थिक और मानसिक समृद्धि की ओर से भी अग्रसर करेगा। इसलिए सुबह की पूजा पाठ में इन बातों का ध्यान अवश्य करें। अब अगली जो चीज़ है वो ध्यान रखने वाली ये है कि जिनकी भी पत्नियां थोड़ा पूजा पाठ में कम ध्यान देती हैं, तो सुबह सुबह उनको नहा धोकर पूजा पाठ थोड़ा सा ज़रूर करना चाहिए। घर में थोड़ी सी धुनी या धुआं ज़रूर देना चाहिए, कपूर और लौंग का धुनी और धुआं ज़रूर दें एक सुबह के समय और रात में सोने से पहले। सुबह के समय तो आप मंदिर में दे सकते हो, और रात में सोने से पहले आप किचन के जो सिंक है उसके बगल में चांदी की कटोरी हो सकती है तो उसमें लौंग कपूर चला लो, अगर नहीं हो सकती तो मिट्टी के दिए में चलाओ, परंतु करो ज़रूर। ये नियम बना लो, एक नियम बना लो कि आपने इस तरीके से कार्य करना है। मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ, आपके पति जो हैं वो हंड्रेड परसेंट प्रोग्रेस करेंगे, किसी भी काम में होंगे, उनके दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की होगी। पैसों से कोई प्रॉब्लम नहीं सामना करना पड़ेगा और खाने से कोई प्रॉब्लम का सामना नहीं पड़ेगा।
मतलब कि अन्न और धन के भंडारे आपके परमानेंट भरे रहेंगे। तो जहाँ पर महालक्ष्मी का वास बना रहता है शास्त्रों के हिसाब से, तो अपनी पत्तियों का वो भाग को स्पर्श कीजिए, आप देखेंगे आपको सुबह उठते ही अगर ये कार्य करते हो, अन्न और धन आपका बिना वजह आपको अनएक्सपेक्टेड मनी मिलता रहेगा और आप सोचोगे ये पैसा आ कहाँ से रहा है, ये पैसे की बारिश कहाँ से हो रही है, बरसात कहाँ से हो रही है। परंतु दिल से एक एनर्जी क्रिएट करके ये कार्य कीजिए, 101% गारंटी के साथ आपको उस कार्य में सफलता मिलती ही मिलती है। अगर आपको भी मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं ना, तो आप लोगों से निवेदन है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। आप वीडियोस को देख रहे हो पर चैनल सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना भूल जा रहे हो। तो आप लोगों से निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, वीडियो को लाइक भी करना है, ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर भी करना है। कमेंट में जय महालक्ष्मी या जय माता दी जरूर लिखना है, दरबार से बने रहना है। सभी भक्तों को जय माता दी, जय माँ डाट काली।